येस वीडियो मा हामी बीबेस सिकेंडी एर भीजेन गिन इसको 34 नमबर को से आयन से इन एस्थेटिक्स को बारी में पढ़ना गई रहेगा छाओं इसको आथर हुन रोजर इलियट फ्राई यदी मेरो समपूर समरी हेना चान हुँँचा बने चनल को प्रलिस्ट मगेरा हेना सकन हुँँचा इसको समरी पनी इंगलिस मा राग दिन्चु रा कोईशेन एक्सेस साज पनी राग दिन्चु ते भेरा वीडियो लाई अन्ति सम्म लेखक रोजर फ्राई का नुसार ग्राफिक कलाहरू फोटोग्राप स्पेंटिंग ले वास्तविक जीवन को चित्रड गर्णु भंता बढ़ी काल्पनिक जीवन को चित्रड गर्द चा भंद चन यसरी बनाई ही को कलाहरू ले दर्सक लाई दिमाग मा बिभिन खाल को तस उत्तर कारे हुदेईना तरा वास्तविक जीवन मा हुन चा जस्तु की सर्प देख्यों भने डराउनु परछा तरा ग्राफिक कलाम मा भैको सर्प देखदा प्रति उत्तर कारे हुदेईना डराउनु परदेईना तसर्त मान चे स्वतंत्र पूर्बक कलालाई हेरी रहना सक कट्टर नैतिक सास्त्री हरु को विजारमा लेखक सामत छैनन किना कि तेस्तो नैतिक सास्त्री हरु कला बाटा नैतिक मुलिमानता जलकनु परदचा भन्द छन। तेस्तेई प्यूरी टान धर्म का अनुयाई पनी संकुचित धाडा राग देई काल्पनिक संसार भावतिक सुक भन्द पनी निजुगो भन्ने धाडा राग देछन। तरह एक नैतिक सास्त्री रस्कीन ले काल्पनिक जीमन अजे पनी पूर आवस्यक्ता हो भन्ने बिचार राग देछन। लेखक ले काल्पनिक जीमन ले नैतिक तालाई बढ़वा दीन चा भन्द छन। लेखक अब धर्म को कुरा गर्चन। धर्म पनी काल्पनिक जीमन को चित्रड़ो भन्द छन। लेखक धर्मिक बुद्धिमानी बेखतिले धर्म पूरत नैतिक ज्यान दिना सक्चन भन्ने कुरा को प्रमाल दिना न सकने कुरा ब्यक्त गर्द छन। वास्तो मा धार्मिक अन्बो वरुपनी मानिस को सोभाव अध्यात्मिक छमता को अधार मा बनने कुरा गर्द छन। लेखक को नुसार कला बटा प्राप्त काल्पनिक जीवन ले यथार्त जीवन लाई मुल्यांकन गर्ना सयोग पुगने कुरा गर्द छन। वास्तविक जिवन लाई मजाले वास्तविक जिवन भंदा बढ़ी नई व्याख्या गरना सकीन छा तेस्तई कला को कालपनिक जिवन लाई समय अनुसार फरक फरक ढंगले व्याख्या गरना सकने तरह इ व्याख्या रूले वास्तविक जिवन को नैतिक पच्छ लाई सधाई उजागर ग जस्तेई तेरो सताब्दी लाई जंगली रा निर्दै युग भनीन्थो तेस बेला बनाई का तस्बीर लाई जंगली मानोकु चित्रड भईयेता पनी लेखक यस्तो ना भनी त्यो तस्बीर खाली चित्रकार कु कल्पना कु अभिवेक्ति भनना रुचाव छन। आहिले कालपनिक जिन्दोगी को पनी आपने इतिहास छा। मानचे को वास्थविक जिवन मा अचेल का मानचे धन संपती दवलत का लागी परती उत्तर कारी गर्द छन। बच्चा हरुको काल्पनिक विशेवस्तुपनी फरक छा। उनी हरु मिथ्या सपना मा आपू बहादुर भय को देख छन। लेखक ले संगीत ले परनी काल्पनिक जीमन लाई उजागर गर्चा भन छन। अर्थात यसे कुछ सार हो कि वास्तिविक जीमन रा काल्पनिक जीमन रा पहला कुछ जीमन सीथा कमपेर गर्चा छन।